हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीमेल के Backup Codes को लेकर कि कैसे आप अपने जीमेल के Backup Codes को गेट करेंगे। यानी अगर कभी आप अपना पासवर्ड भूल जाएं या फिर आपका मोबाइल नंबर खो जाए या फिर जब अपना आप Account रिकवर करेंगे तो उस टाइम पे आपसे मोबाइल नंबर या फिर जीमेल रिकवरी ईमेल मांगी जाती है, तो उस टाइम पे अगर आपके पास वो नहीं है तो आप इन बैकअप कोड का यूज करके अपने जीमेल को लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Gmail Backup Codes को गेट करेंगे अपनी जीमेल आईडी से। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपनी जीमेल आईडी में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जाना है सेटिंग के ऑप्शन में। सेटिंग के ऑप्शन में जाना है आपको सी ऑल सेटिंग के ऑप्शन पे। जैसे ही आप सी ऑल सेटिंग के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे देखिए आपकी सेटिंग ओपन हो जाएगी। इसमें देखिए आप जनरल टैब के अंदर आप अभी हैं, तो इसके लिए आपको जाना है Account एंड इम्पोर्ट के ऑप्शन पे। Account एंड इम्पोर्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलता है चेंज पासवर्ड रिकवरी ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप पे देखिए आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा। इसमें देखिए आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन सर्च करना है Two step verification. अगर आपका ये ऑन नहीं है तो बैकअप कोड के लिए आपको पहले इसको ऑन कर लेना है। तो मेरा यहाँ पे ऑन है तो मैं इस ऑप्शन पे जाता हूँ, यहाँ पे Two step verification के ऑप्शन पे अपने बैकअप कोड को गेट करने के लिए। तो इस ऑप्शन पे जाने के बाद नेक्स्ट स्टेप पे देखिए आपसे ये कंफर्म करेगा आपका पासवर्ड। तो आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड फिल कर लेना है, जो भी आपका जीमेल का पासवर्ड है। देखिए आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो ये आपसे कंफर्मेशन मांगता है कि आप ही हो, तो इसके लिए आपको यहाँ पे पासवर्ड देना है और नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप Two step verification के ऑप्शन पर आ जाएंगे। अगर आपका ये ऑन नहीं है तो आप इसको टर्न ऑन कर ऑप्शन पर क्लिक करके ऑन कर सकते हैं। तो मेरे यहाँ पे ऑन है तो इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। तो हमें इसको ऑन ही रहने देना है। ऑन रहने के बाद देखिए आपको अपने बैकअप कोड को गेट करने के लिए नीचे स्क्रॉल करना है और ऑप्शन मिलता है आपका एक बैकअप कोड का। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपके काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको बैकअप कोड गेट करनी है, तो इसके लिए आपको बैकअप कोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए जैसे ही मैं बैकअप कोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद देखिए मेरे सामने यहाँ पे बैकअप कोड ओपन हो जाते हैं, जो कि मेरे 8 डिजिट के बैकअप कोड है और यहाँ पे 10 Backup Codes हमारे यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो इन Backup Codes को आप अपने किसी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिएगा, या फिर इसका आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर प्रिंट या डाउनलोड कर सकते हैं इन Backup Codes को। तो इन Backup Codes का यूज आपको कब करना है, जब आप अपने पासवर्ड को भूल जाएंगे जीमेल के, या फिर आप अपनी जीमेल आईडी को रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, तो उस वक्त आप इन Backup Codes का यूज कर सकते हैं अपनी जीमेल को लॉगिन करने के लिए। तो इन Backup Codes को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, या फिर इसका प्रिंट आउट लेके या फिर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये है Backup Codes. इस तरीके से 2 मिनट में ही आप अपने Backup Codes को फाइंड कर सकते हैं कि कहाँ से आपको Backup Codes मिलेंगे अपनी जीमेल आईडी के लिए। तो दोस्तों इस तरीके से आप जीमेल आईडी के Backup Codes को गेट कर सकते हैं और इनका यूज जब आप जीमेल को रिकवरी करें उस वक्त आप जीमेल आईडी में आप इन Backup Codes को देकर आप इनका यूज कर सकते हैं। तो आज जब भी आप एक बैकअप कोड का यूज करेंगे तो आपका बैकअप कोड एक्सपायर हो जाएगा, तो इसलिए आपको जब भी बैकअप कोड का यूज करेंगे तो आपको दूसरा बैकअप कोड यूज करना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आपको अपने जीमेल के Backup Codes को फाइंड करना है। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.